अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, डियर स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं डिजीज़ ऑफ द ब्लड, यानी ब्लड के अंदर जो भी डिजीज़ और डिसऑर्डर मौजूद होती हैं उनके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें सबसे पहले आता है anaemia, iron deficiency anaemia, leukaemia and thalassaemia. आज के इस वीडियो में हम anaemia के ऊपर फुल डिस्कशन करेंगे, anaemia किसे बोलते हैं, इसकी क्या causes हैं and then sign and symptoms देखेंगे। What is anemia? Anemia is the reduction of red blood cells erythrocytes which in turn decrease the oxygen carrying capacity of the blood. Actually anemia बोलते हैं रेड ब्लड सेल्स एरेथ्रोसाइट्स की रिडक्शन को, ठीक है। रेड ब्लड सेल्स का दूसरा नाम एरेथ्रोसाइट है। जब रेड ब्लड सेल्स की रिडक्शन होगी, डिस्ट्रक्शन होगी, जब रेड ब्लड सेल्स टूट फूट का शिकार होंगे या रिड्यूस होंगे, उनकी तादाद में कमी आएगी, ठीक है, उनके फंक्शंस परफॉर्म करने में डिस्ट्रक्शंस होगी, देन anaemia हो गया, ठीक है, जिसकी वजह से जो है oxygen carrying capacity of blood जो है वो डिक्रीज़ होती है। हमारी जो रेड ब्लड सेल्स हैं एरेथ्रोसाइट, वो ही oxygen को कैरी कर रहे होते हैं, हमारे सांस का जो निज़ाम है इनकी वजह से चल रहा होता है। लेकिन जब ये रेड ब्लड सेल्स ही कम हो जाएंगे तो oxygen हमारी बॉडी के अंदर कम जाएगी, जिसकी वजह से हमें सांस लेने में दुश्वारी महसूस होगी। इसकी क्या कॉजिंग है? Causes सबसे पहले आ जाती हैं inadequate formulation of hemoglobin and red blood cells R B C S, ठीक है। एंड देन आता है increase loss of blood. Inadequate formulation of hemoglobin mean hemoglobin का सही से ना बनना, उस मिकदार में ना बनना जिस मिकदार में हमें ज़रूरत है। And increase loss of blood यानी ब्लड का जो लॉस है वो बढ़ गया है, ठीक है। ये इसकी दो causes हैं। अब डिटेल में इसको देखते हैं। Inadequate formulation of hemoglobin जो है वो एडुकेट कैसे होगी? For adequate formulation of hemoglobin, अगर हम अपनी hemoglobin की जो मिकदार है वो एडुकेट करना चाहते हैं यानी प्रॉपर करना चाहते हैं तो उसके लिए हमने क्या करना है, ठीक है। The raw material iron, protein, folic acid, vitamin C, vitamin B twelve are required. इसके लिए हमने जो है वो रॉ मटेरियल यूज़ करने हैं, जैसे कि iron है, प्रोटीन है, folic acid, vitamin C और vitamin B12, ठीक है। ये अगर हम मेंटेन रखेंगे तो हमारी जो iron hemoglobin जो है वो ठीक से बनना शुरू हो जाएगी। Inadequate supply of above lead to deficiency anemia. अगर ये जो रॉ मटेरियल है अगर हम अच्छे से प्रॉपर तरीके से नहीं यूज़ करेंगे, नहीं अपने बॉडी में इंटेक करेंगे, देन जो है वो anaemia होगा। Other conditions are bone marrow depressions due to the drugs, infection and cancer. और जो दूसरी वजूहात हैं जिसकी वजह से anaemia होता है वो है बोन मैरो का प्रॉब्लम, ठीक है। बोन मैरो में जो है वो ब्लड की फॉर्मेशन होती है, अगर उसमें जो है प्रॉब्लम होगी देन anaemia होगा। Depression due to drugs, drugs की वजह से जिस बंदे को डिप्रेशन है उसको anaemia होगा। इन्फेक्शन और कैंसर की वजह से anaemia होगा, ठीक है। इसके बाद हम देखते हैं increase loss of blood. Increase loss of blood occur in following condition. किन किन कंडीशंस में जो है ब्लड लॉस होगा, ब्लड लॉस होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। Loss of whole body in disease such as dysentery, hookworm infestation, यानी हमारी बॉडी, हमारी पूरी बॉडी में अगर ब्लड लॉस होता है, ठीक है, वो किसी ना किसी बीमारी की वजह से होगा, जैसा कि डायसेंट्री कहते हैं लूज मोशन, ठीक है। और इसके बाद आता है हुकवर्म इन्फेस्टेशन। इन्फेस्टेशन का मतलब होता है हुकवर्म का इन्फेक्शन, आंतों के अंदर, आंतरियों के अंदर जो है हुकवर्म अगर इन्फेक्ट कर जाता है, एक्ट ऑफ इन्फेक्शन को बोलते हैं इन्फेस्टेशन।
तो अगर ये इन्फेक्शन होगा तो हमारी बॉडी के अंदर जो है ब्लड लॉस इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। इस पर आ जाता है हीमरेज और इंजरी। हीमोरेज कहते हैं ब्लीडिंग को, किस जिस्म के किसी भी हिस्से में अगर ब्लीडिंग होती है, जैसा कि मसूड़ों में ब्लीडिंग होती है, ठीक है, तो अगर इंजरी है देन जो है anaemia होगा। अगर एक अमाउंट से ज़्यादा जो है ब्लड लॉस होता है देन anaemia होने के चांसेस होते हैं, ठीक है। वजाइनल ब्लीडिंग आ जाता है। इसके बाद आ, आता है epistaxis, piles and peptic ulcer. Epistaxis बोलते हैं नक्सीर फूटना, ठीक है, नाक से खून बहना। इसके बाद आ जाता है पेप्टिक अल्सर, मैदे का अल्सर, ठीक है। अगर ये प्रॉब्लम्स होंगी देन भी ब्लड लॉस होगा, ब्लड लॉस होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। देन आता है bleeding disease, purpura and haemophilia. Purpura कहते हैं रैश, ठीक है, बॉडी के बॉडी के ऊपर जो है वो पर्पल कलर के रैश बन जाएंगे। एंड हीमोफीलिया, हीमोफीलिया एक ऐसी कंडीशन है जिसमें ब्लड क्लोट होने की जो कैपेसिटी है वो रिड्यूस हो जाती है, ठीक है। तो ये ब्लीडिंग डिजीज़ में जो है ब्लड लॉस होता है, ठीक है। इसके बाद आता है increase the destruction of ABC in circulations as in malaria, thalassaemia, incompatible blood. अगर हमारी ब्लड की सर्कुलेशन में एबीसी की डिस्ट्रक्शन हो जाती है देन मलेरिया, थैलासीमिया और इनकम्पैटिबल ब्लड लॉस जो है होने के चांसेस होते हैं। इसके साइन एंड symptoms क्या होंगे? एक पर्सन है जिसे anaemia है, ठीक है, इसकी causes हमने डिफाइन कर ली हैं। Then sign and symptom patient में क्या शो होंगे? The child present with pallor, fatigue and breathlessness है, ठीक है। जो बच्चा है वो या पेशेंट जो भी है वो पेलर यानी उसका रंगत जो है वो पीली जर्द होगी, फटीग थकन महसूस होगी है और उसको ब्रीथलेसनेस, सांस का प्रॉब्लम होगा, सांस रुक रुक के आएगा, अटक अटक के आएगा, ठीक है, और शॉर्ट आएगा on exertions and conjunctiva. Conjunctiva बोलते हैं हमारी आंख जो है ना, इसकी जो ये लाइन होती है जहाँ पे हम काजल या सुरमा वगैरह लगाते हैं, इसमें प्रॉब्लम होती है, ठीक है, इसमें एबनॉर्मेलिटी आ जाती है, इसमें इन्फेक्शन होता है, ठीक है। एंड माउथ अपेयर्स पेल, और जो मुंह का जो है मुंह जर्द शो होगा, जर्द फील होगा। इसके बाद आता है there is oedema of feet, पाँव जो है वो स्वेल हो जाएंगे। And puffiness of the face, face भी स्वेल होगा, पूरा फेस जो है वो सॉफ्ट और स्वेलिंग फील होगी उसके ऊपर। लीवर एंड स्प्लीन में इनलार्ज, लीवर जिगर और जो तिली है वो इनलार्ज होगी, अपने साइज से इंक्रीज कर जाएगी। Since there is low level of hemoglobin, therefore the oxygen carrying power of the blood is reduced and individual tired easily, ठीक है। ये आपसे पहले भी डिस्कस कर चुकी हूँ कि hemoglobin का लेवल जब कम होगा तो oxygen कैरिंग कैपेसिटी कम हो जाएगी, जिसकी वजह से जो है वो ए, कोई भी फ़र्द जो कोई भी अफराद जो है वो इजीली टायर्ड हो जाएगा। Thank you so much for watching this video. Next video तक के लिए अल्लाह हाफिज़। इंशाल्लाह iron deficiency anemia के बारे में नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस किया जाएगा।